मनीष कश्यप एक ऐसी आवाज़ थे जिन्हें मध्यम वर्ग और गरीब वर्ग अपने घर का बेटा भाई समझता था, क्योंकि वो उनकी धड़कन थे और उनकी आवाज़ को पूरे देश में आगे लाते थे। पत्रकार को इस कदर कानून के तहत बंदी बना लेना हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम उनके समर्थन में खड़े हैं और खड़े रहेंगे।
कान खोल के सुन ले, अगर मनीष कश्यप जैसे भाई को कोई दबाने का कोशिश करेगा तो हम लोग भी मैदान में उतरेंगे और मनीष कश्यप भाई के लिए जान भी देना पड़े तो जान भी दे देंगे।
देखिए, बिहार सरकार जो मनीष कश्यप की छवि थी, उस छवि को देखते हुए अपनी कुर्सी हिलने का डर के वजह से मनीष कश्यप को ये झूठा आरोप लगा करके, जिसके पिता देश की सेवा बॉर्डर पे रात दिन एक करके वो सेवा दे रहे हैं, और झूठा आरोप लगा करके, मैं ये नहीं कहता कि मेरी अपनी पर्सनल राय है कि झूठा आरोप नहीं, ये पूरी बिहार सरकार, बिहार राज्य से लेकर के अन्य राज्यों तक, अन्य राज्यों तक ये बातें निकल के सामने आ रही है और लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
लेकिन बस मनीष कश्यप के समर्थक हम लोग यही चाहते हैं कि सरकार अपने न्याय व्यवस्था को देखते हुए जो उसको उनको फंसाया जा रहा है, मेरे निर्भीक भाई को, पत्रकार को, उनको रिहा करे और ग्राउंड में अपने काम करने के लिए दोबारा उनको भेजे।
मनीष कश्यप की बात करें तो मनीष कश्यप अब एक बार फिर से ट्विटर पर ट्रेंड कर रहे हैं। ट्विटर पर हैशटैग मनीष कश्यप की आज़ादी लगातार ट्रेंड कर रहा है और मनीष कश्यप के ही समर्थक इस बार ट्रेंडिंग में मनीष कश्यप को फिर से ला दिए हैं। आपको बता दें कि समर्थकों के साथ साथ कहीं ना कहीं पूरे बिहारवासी ही नहीं बल्कि देश के अन्य अन्य स्टेट से लोग हैशटैग मनीष कश्यप की आज़ादी ट्वीट कर रहे हैं। तभी मनीष कश्यप ट्विटर पर लगातार ट्रेंड कर रहे हैं। इस वक्त दिल्ली में कुछ समर्थक हैं जो मनीष कश्यप को बहुत चाहते हैं और मनीष कश्यप को लेकर अपनी बातों को आगे रखना चाहते हैं। सर, ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है हैशटैग मनीष कश्यप की आज़ादी। मनीष कश्यप को झूठे मुकदमे से आज़ादी आखिर कब तक मिलेगी?
मैडम, हम चाहते हैं कि मनीष कश्यप जल्दी से रिहा हो और वो आज़ाद हो और पूरा देश के हक और हित की आवाज़ मनीष कश्यप जिस कदर पूरे देश के साथ खड़े थे, हर गरीब वंचित दलित सबकी आवाज़ थे वो, और लगातार हमारे साथ वो कंधा से कंधा मिलाकर बिहारी नहीं पूरे भारत की एक आवाज़ बन करके सबके साथ मिलकर चल रहे थे। और एक पत्रकार को इस कदर कानून के तहत बंदी बना लेना हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम उनके समर्थन में खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मनीष कश्यप जिंदाबाद और वो आज़ाद जल्दी से जल्दी होंगे। यही मांग है हमारी कि कानून के दायरे में रह के बोली को गोली ना समझ के उन्हें आज़ाद कराए और हमारे देश की हक हित की आवाज़ फिर से एक बार आज़ाद होकर हमारे साथ खड़े मिले। जय हिंद, जय भारत।
मनीष कश्यप का क्या गुनाह था जो उनको इतनी बड़ी सजा दी जाती है?
मैडम, मनीष कश्यप का गुनाह ये था कि जो निचले वर्ग के लोग थे उनकी समस्या को सरकार के सामने लाना, जैसे कि जेपी यूनिवर्सिटी के बीसी को उन्होंने रंगे हाथ बैठ के पकड़ा था, जो कि चार साल से सब्जेक्ट पूरा नहीं हुआ था। उस उस दरमियान पे जो बिहार सरकार थी काफ़ी आड़े हाथ लेकर के एक पर्सनल मुद्दा बना करके न्यायपाल न्यायपालिका के सामने रखा कि ये मनीष कश्यप गुनाहगार है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है।
मनीष कश्यप के आप लोग, मनीष कश्यप को आप लोग इतना क्यों पसंद करते हैं?
मनीष कश्यप एक निम्न वर्ग से आते हैं, जो कि उनके पिताजी फौज की सेवा में अभी भी हैं।
जिसके पिता खुद दे, देश पे तैनात हैं देश की सेवा के लिए, उन्हीं के बेटों को एनएसए लगाया गया है और अब ऐसा आ गया है कि ट्विटर पर आप जैसे समर्थकों को मनीष कश्यप की आज़ादी का ट्वीट करना पड़ रहा है। आखिर कब तक, कब तक झूठे मुकदमे से आज़ादी मिलेगी मनीष कश्यप को?
देखिए, बिहार सरकार जो मनीष कश्यप की छवि थी, उस छवि को देखते हुए अपनी कुर्सी हिलने का डर के वजह से मनीष कश्यप को ये झूठा आरोप लगा करके, जिसके पिता देश की सेवा बॉर्डर पे रात दिन एक करके वो सेवा दे रहे हैं, और झूठा आरोप लगा करके, मैं ये नहीं कहता कि मेरी अपनी पर्सनल राय है कि झूठा आरोप नहीं, ये पूरी बिहार सरकार, बिहार राज्य से लेकर के अन्य राज्यों तक, अन्य राज्यों तक ये बातें निकल के सामने आ रही है और लोग अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं।
आप लोग आप लोग कब तक सपोर्ट ऐसे करोगे मनीष कश्यप को?
जब तक वो रिहा नहीं हो जाते और जब तक न्यायपालिका पे हमें पूरा विश्वास है, न्यायपालिका उचित कार्रवाई करते हुए मनीष कश्यप को रिहा करेगी, ये हमें पूरी उम्मीद है। धन्यवाद मैडम।
क्या बार बार ट्विटर पर ही हमें मनीष कश्यप की आज़ादी के लिए ट्वीट करना पड़ेगा सर?
नहीं नहीं, सिर्फ ट्विटर पर ट्वीट करने से जो है सो मनीष कश्यप का आज़ादी नहीं मिलेगी। हम सभी को, जितने भी हम मनीष भाई के समर्थक हैं पूरे देश में, क्योंकि मनीष भाई अपना चैनल sach tak bihar से शुरू किया था, जो कि आज सिर्फ बिहार में ही नहीं पूरे भारत में sach tak इतना पॉपुलैरिटी हो गई कि लोग विदेश में भी जो बिहार के रहने वाले हैं, पूरे देश के रहने वाले हैं, वो भी इनके चैनल को देखते हैं।
मनीष कश्यप में आपको सबसे अच्छा क्या लगा था?
मनीष कश्यप जी का सबसे अच्छी बात यह है कि उन्होंने सच्चाई दिखाता था। जो भी सच है, गरीब का हक में हो या कोई भी पदाधिकारी, सरकारी कर्मचारी हो, कोई विधायक हो, कोई मंत्री हो, कोई भी अगर गलत काम करता है, उसके लिए मनीष कश्यप जी खबर को जनता तक पहुंचाते थे।
सर, कहीं ना कहीं मनीष कश्यप जिस तरीके से सबके सामने सच दिखाते थे, भ्रष्टाचार को दिखाते थे, उसी सच की आवाज़ को दबाने के लिए उनको सलाखों के पीछे डाल दिया गया है। समर्थक में से आप लोग भी समर्थक ही हैं। हैशटैग मनीष कश्यप की आज़ादी चल रही है, ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है। कब तक उनको आज़ादी मिलेगी? आप लोग कब तक साथ देंगे?
देखिए, हम लोग तो चाहते हैं कि मनीष कश्यप जैसा पत्रकार तैयार हो और अपने जान को बाजी लगा के बहुत ही निर्भीक और निडरता से जिस तरीके से उन्होंने बिहार में ही नहीं पूरे देश के न्यूज को दिखाते थे और बिहार में बहुत बार देखा गया कि ग्राउंड रिपोर्ट सड़क को लेकर कहीं निर्माण हो रहा है, उसमें जाके एकदम बिल्कुल स्पॉट पे वो दिखाते थे कि किस तरह से ये गलत काम हो रहा है। कोई भी सरकारी संस्थान में जाके जिस तरह से मनीष कश्यप दिखाते थे कि देखिए कितना घूसखोरी और कितना आजकल जो बिहार में चला हुआ है बिल्कुल ही घूसखोरी, उसको जाके उजागर करते थे।
मनीष कश्यप के समर्थक क्या चाहते हैं ये बताइए, आप लोग भी समर्थक।
मनीष बस मनीष कश्यप के समर्थक हम लोग यही चाहते हैं कि सरकार अपने न्याय व्यवस्था को देखते हुए जो उसको उनको फंसाया जा रहा है मेरे निर्भीक भाई को, पत्रकार को, उनको रिहा करे और ग्राउंड में अपने काम करने के लिए दोबारा उनको भेजे, जिससे कि बिहार की जो तंत्र बिगड़ा हुआ है, चाहे सरकारी तंत्र हो, उसमें सुधार हो सके। हम लोग मरते जीवन तक, एकदम मरते दम तक चाहेंगे कि मनीष कश्यप जैसा भाई रोज महीना में दो चार पैदा हो। तो इस तरीके से एक मनीष कश्यप को दबाया जाएगा, हजार मनीष कश्यप पैदा होगा। बिल्कुल कान खोल के सुन ले, अगर मनीष कश्यप जैसे भाई को कोई दबाने का कोशिश करेगा तो हम लोग भी मैदान में उतरेंगे और मनीष कश्यप भाई के लिए जान भी देना पड़े तो जान भी दे देंगे, लेकिन रिहा करके रहेंगे।
बिल्कुल।
धन्यवाद।
son of bihar Manish Kashyap को आखिर कब तक आजादी मिलेगी और आप मनीष कश्यप को क्यों इतना पसंद करते हैं?
वो हर जो चाहे वो मुद्दा उठाते हैं, वो सच सच का मुद्दा उठाते हैं, इसलिए हम मनीष कश्यप सर को सपोर्ट करते हैं, उनको पसंद करते हैं।
एक युवा होने के नाते आपकी सोच क्या है मनीष कश्यप को लेकर?
मनीष कश्यप जैसा पत्रकार पूरे देश में मिले, जितने भी पत्रकार हों मनीष सर जैसे हों, उनको जल्दी रिहाई मिल जाएगी। ये सब जो बिहार सरकार है इसका वैसे भी समाप्त होने वाला है सरकार इनका। युवाओं में बहुत गुस्सा है इसको लेकर, जो उनको झूठा फंसाया गया है इसको लेकर युवाओं में बहुत आक्रोश है, गुस्सा है। ट्वीट पे उनका हैंडल वो हैशटैग ट्वीट चल रहा है।
बिल्कुल, इसीलिए क्या बोलेंगे मनीष कश्यप को लेकर?
मनीष सर का जो रेलाई करने का तरीका होता है वो काफ़ी यूनिक होता है।
तरीका
चाहे वो भ्रष्ट इंजीनियर हो, पद पद अधिकारी हो, उनका ये जो रोल होता है जो वो बहुत अच्छा होता है। और
आप लोग यही चाहते हैं कि आप लोग के son of bihar फिर से आए और रिलाई करें,
फिर से आए और रेलाई स्टार्ट करें, क्योंकि उनके ना रहने से मुझे लग रहा है कि भ्रष्ट लोग और भ्रष्ट इंजीनियर जो है वो चल रहा होगा, इसलिए वो आए अपना का उनकी कमी खल रही है, वो आए और अपना काम दोबारा संभाले और रेलाई फिर से स्टार्ट करे उन लोगों का।
उनकी कमी खल रही है। अच्छा, क्या लग रहा है कि मनीष कश्यप अभी फिर से ट्रेंड कर रहे हैं आने वाले समय में, और कितना ट्रेंड करेंगे?
ह-, बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा, क्योंकि वो जो मनीष कश्यप हैं वो युवा वर्ग में अपनी जगह बनाते जा रहे हैं। युवा जितने हैं हमारे देश के, हाँ, वो जगह बनाते जा रहे हैं।
युवाओं के दिलों में उनकी जगह बनी।
और खासकर शिक्षा के मुद्दे पे जो बिहार सरकार है, बिहार सरकार शिक्षा के लिए आज तक कोई काम नहीं किया। जो भी काम किया है वहां से लोगों ने पलायन किया है शिक्षा के अभाव में।
तो मनीष कश्यप तो कोई नेता थे नहीं, उनका काम तो ये था नहीं कि वो आवाज उठाए, वो तो पत्रकार थे, उनको यूट्यूबर कहा जाता है।
बिल्कुल मैडम, ये बिल्कुल ये मनीष कश्यप एक ऐसी आवाज़ थे जिन्हें मध्यम वर्ग और गरीब वर्ग अपने घर का बेटा भाई समझता था, क्योंकि वो उनकी धड़कन थे और उनकी आवाज़ को पूरे देश में आगे लाते थे। हम यही चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी रिहा हो।
तो यहाँ पे देख सकते हैं लगातार समर्थकों की जो जो मांगे हैं वो आप सभी के बीच रख रहे हैं। अच्छा, आप लोगों की आखिरी मांग क्या होगी वो बता दीजिए।
करो, रिहा करो।
मनीष कश्यप को रिहा करो।
मनीष भाई को जल्द से जल्द रिहा किया जाए।
तो आप देख सकते हैं इन लोग की मांग है कि मनीष कश्यप को रिहा करो, झूठे मुकदमे से उनकी आज़ादी करो। तो son of bihar Manish Kashyap को लेकर क्या कुछ कहेंगे आप कमेंट सेक्शन में जाके हमें जरूर बताइएगा।